चालीस लाख रुपए के जेवर अवमुक्त कराने के मामले में प्रस्तुत प्रार्थना पत्र कोर्ट ने खारिज कर दिया है। अदालत में हाजिर न होने पर सीजेएम अंचल प्रताप सिंह ने वादिया का प्रार्थना पत्र खारिज करने के आदेश दिए हैं।
चालीस लाख रुपए के जेवर अब मुक्त कराने के मामले में प्रस्तुत प्रार्थना पत्र कोर्ट ने खारिज कर दिया है। Vibhav valley view apartment Mayur complex Tajganj की रहने वाली डॉक्टर दीपाली अग्रवाल पत्नी राहुल अग्रवाल ने आरोपी दीपेश बोहरा के खिलाफ 40 लाख रुपए के जेवरात की ठगी का मुकदमा न्यू आगरा थाने में दर्ज कराया था। वादिया की तहरीर पर मुकदमा लिख पुलिस ने 17 जून 2022 को दीपेश बोहरा को गिरफ्तार किया और अदालत के आदेश पर जेल भेज दिया। आरोपी से जेवरात बरामद हुए थे। बरामद हुए जेवरात अब मुक्त कराने के लिए वादिया ने अपने अधिवक्ता के माध्यम से सीजीएम की अदालत में प्रार्थना पत्र दिया था, लेकिन वादिया कोर्ट में हाजिर नहीं हुई। लगातार कोर्ट में हाजिर न होने पर सीजीएम अचल प्रताप सिंह ने वादिया का प्रार्थना पत्र खारिज करने के आदेश दिए हैं। Sea News के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।